नमस्कार। एक समस्या रहती है कि जो कमर है वो ज़्यादातर झुकी हुई रहती है। ऐसे बहुत सारे आजकल बच्चों की भी ये समस्या है और जो बीस तीस साल के युवा हो गए उनके साथ भी ये समस्या है। ये इस प्रकार कमर झुकी रहती है, ये आपकी पर्सनैलिटी को एकदम से ख़त्म कर देती है। अगर कोई व्यक्ति ऐसे खड़ा होकर बात करेगा तो उसकी पर्सनैलिटी जीरो, और अगर ऐसे बात करेगा तो उसकी पर्सनैलिटी में एक निखार आता है। तो आपके व्यक्तित्व में निखार आए ऐसा एक आसन है जिसका नाम है समकोणासन। समकोणासन यानी शरीर को, जैसा कि नाम से विदित हो रहा है, समकोण यानी 90 डिग्री के कोण पर बॉडी को रखना है। उसमें इफेक्ट कैसे आएगा और कैसे हमें श्वासों को लेना है वो हम समझ लें। अब इसकी स्थिति में आए तो क्या करना है, दोनों पैरों को आपस में मिला लीजिए। दोनों पैर जब आपस में मिलेंगे तो वैसे भी शरीर में एक खिंचाव, एक तनाव आता है। दोनों पैरों को मिलाने का मतलब ये हो गया कि पंजा और एड़ी दोनों एक साथ एक साथ जुड़ने चाहिए, एक साथ मिलने चाहिए। जैसे हाथों को जोड़ते हैं उसी प्रकार दोनों पैर जो हैं एक साथ होने चाहिए। अब दोनों पैरों को जब एक साथ ले लिया तो यहां से श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर लेकर जाएंगे। हाथ जब ऊपर चले गए तो श्वास पूरा का पूरा भरना है और श्वास छोड़ते हुए, अब देखिए यहां पूर्ण स्थिति हो गई श्वास भरते हुए, ये हालांकि आसन की आधी स्थिति है, और श्वास छोड़ते हुए कहां से, नितंब के एरिया से हमें झुकना है। कमर सीधी रहेगी, कमर को सीधा रखना है, सामने की ओर देखना है और आगे की ओर झुकना है। हाथ एकदम सामने, नजरें सामने, घुटने सीधे, कमर सीधी। इस प्रकार की स्थिति को समकोणासन कहते हैं। इसके इफेक्ट की हम बात करेंगे। आप देखिए, जिनको साइटिका की भयंकर प्रॉब्लम है उनको नहीं करना चाहिए। जिनको कमर के दर्द से बड़ी परेशानी है या स्लिप डिस्क वगैरह की समस्या है उनको इसे करते समय, अगर स्लिप डिस्क की भयंकर परेशानी तो नहीं करना, लेकिन हल्का कमर दर्द है तो उनको कमर से नहीं झुकते हुए, देखिए दो हिस्से होते हैं झुकने के, कैसे, यहां से ये रीढ़ की हड्डी है, अगर हम ऐसे झुकेंगे तो ये रीढ़ की हड्डी पर यहां पर लंबर एरिया पर खिंचाव आएगा, और अगर यही झुकना हम ऐसे करें, थोड़ा सा अंदर डाल के कमर को यहां से और ऐसे झुके, तो ये नितंब से यहां से हिप्स से जो है वो खिंचाव आता है। तो इसलिए उसका खिंचाव आता है हिप्स पे, कमर पे आता है कम। यहां पर ये अगर इसको लॉक कर लेते हैं यहां से ऐसे और फिर ऐसे झुकते हैं तो आप देखें यहां पर आपको खिंचाव महसूस होगा। तो श्वासों का हमें पता होना चाहिए। अब आप समझ लीजिए कैसे झुकना है, ये तो मैंने बता ही दिया। श्वास भरते हुए हाथ ऊपर और कमर को लॉक करते हुए नितंब से यानी हिप से हमें झुकते हुए 90 डिग्री पर बॉडी को लाना है। घुटने दोनों सीधे रहेंगे और सामने की ओर नजरें रहेंगी।
ये हमारी स्थिति जो है ये समकोणासन की स्थिति होती है। श्वास भरते हुए, इसमें श्वास छोड़े हुए रहना है, यहां पर श्वास लेना छोड़ना नहीं है। नीचे जाते हुए श्वास छोड़ना, जितनी देर आप रुक सके रुकिए, श्वास भरते हुए आप और श्वास छोड़ते हुए डाउन। ये हमारी एक पूर्ण स्थिति हुई है। इसका लाभ क्या है, कितनी बार करना है पहले तो ये जानिए। इसको 3 से 5 बार हम कर सकते हैं। स्टे आपकी श्वासों की क्षमता अनुसार, आप कितनी देर श्वास रोक कर रुक सकते हैं उतनी देर आपको रुकना है। इसके लाभ क्या है देखिए, पहली बात तो ये पिंडलियां खींचेगी, यहां पर खिंचाव आएगा हिप्स पर, तो हिप्स के फैट पर भी इसका रिजल्ट मिलता है। और पिंडलियां खींचेगी तो ये पिंडलियां जब खींचती है तो उसकी नसें खींचती हैं, और ये नसें जो है ये हमारे पेट से जुड़ी होती हैं, तो पेट पर भी इसका अच्छा रिजल्ट देखा गया है। लेकिन जो बेस्ट रिजल्ट है जिसकी हम बात करें, जिनको कमर से संबंधित समस्या, जैसे बच्चा है और वो ऐसे बैठता है, जो मैंने आपको पहले कहा आपकी पर्सनैलिटी को निखारने वाला आसन है ये, पर्सनैलिटी को एकदम उभार के लाता है। क्यों? क्योंकि जब आप हाथ ऐसे ले जाकर और जब ऐसे आप झुकते हैं तो इसका पूरा का पूरा खिंचाव कहाँ आता है? ये हमारा वक्ष एरिया है, इसके जस्ट पीछे वाले भाग पर कमर जो कर्व रहती है, ये कर्व ऐसे हो जाता है और इससे हमारी बॉडी में जो है एक अच्छा व्यक्तित्व निखर कर आता है। तो इस आसन को आप सुबह शाम दोनों टाइम कर सकते हैं। अपने आसनों की श्रृंखला में खड़े होकर जो आसन करते हैं उन आसनों में इस आसन को डाल सकते हैं। समकोणासन बहुत अच्छा आसन है, इसको अपनी पर्सनैलिटी को सुधारने के लिए आपको करना चाहिए, सभी को करना चाहिए। मैं तो कहता हूं बच्चे, बुजुर्ग, युवा, हालांकि बुजुर्गों का एक जो स्ट्रक्चर होता है बॉडी का वो लगभग सेट हो जाता है, उसको थोड़ा ठीक करना मुश्किल होता है। लेकिन जिनकी बॉडी बनती होती है यानी बच्चा और युवा, वो अपने स्ट्रक्चर में कुछ सुधार कर सकते हैं, तो उनको ये आसन जरूर करना चाहिए। और इस प्रकार पूरा वक्ष जो है फैलेगा तो हमारा जो फेफड़ा है, हमारा जो हार्ट है, हमारे जो ऑर्गन्स हैं, उनको जगह भी मिलेगी और हमारी रीढ़ की हड्डी का मेरुदंड का जो हिस्सा है वो मजबूत होगा और हम ऐसे सीधा, और जब आप सोचिए जब बॉडी ऐसे सीधी होगी तो श्वास भी अच्छा आएगा, ऑक्सीजन की मात्रा भी अच्छी बढ़ेगी। तो ये समकोणासन छोटा सा आसन है, दिखने में कोई बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा कोई आसन नहीं है, सिंपल सा है। तो एक बार देख लीजिए, श्वास भरते हुए गए, श्वास छोड़ते हुए ये सामने, श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए डाउन, श्वास भरते हुए हाथ अप, श्वास छोड़ते हुए डाउन, श्वास भरते हुए अप, श्वास छोड़ते हुए डाउन। ये सिंपल सा आसन आज आपको बताया, आपको बहुत अच्छा लाभ मिले, आपकी व्यक्तित्व में अच्छा सुधार हो ऐसी मैं अपेक्षा करता हूं। आप सुंदर दिखे, स्वस्थ दिखे, इसी आशा के साथ Dr Manoj Yogacharya लेता हूं इजाजत त्रिनेत्र योग धाम से। नमस्कार।